मीठे गुलाब जामुन तो आपने बहुत खाए होंगे तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ गुलाब जामुन की सब्ज़ी की रेसिपी। आपने बहुत शादियों में, रेस्टोरेंट में, ढाबे में गुलाब जामुन की सब्ज़ी खाई होगी तो आप सोचते होंगे कि ये सब्ज़ी की रेसिपी है क्या और ये बनती कैसे है। तो सभी सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स के साथ मैं आपके लिए आज गुलाब जामुन की सब्ज़ी की रेसिपी लेके आई हूँ। तो hello friends, welcome back in my channel with Anulekha. Channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा अगर आप नए हैं तो। यहाँ पर मैंने लिया है एक कढ़ाई, इस पर मैंने डाला है दो टीस्पून तेल। अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी घी। एक चम्मच घी डाला है, आप चाहे तो इसमें मक्खन भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसमें डाल दूँगी दो हरी इलायची है, उसे मैंने छील लिया है हाथों से, और एक दालचीनी का टुकड़ा, दो बे लीफ मीन्स तेज पत्ता और दो खड़ी लाल मिर्च। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि तेल में इसका पूरा फ्लेवर आ जाए और हम इसे अच्छे से भून लेंगे। अब मैं इसमें डाल दूँगी एक बड़ी कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटी हुई हरी मिर्च है एक। अब उसे मैं अच्छे से मिक्स करके हम तेल में भून लेंगे। अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी एक बारीक कटा हुआ प्याज, जो बारीक मैंने काट के रखा है प्याज, एक से दो प्याज आप ले लीजिएगा। इसे आप चाहे तो मिक्सी में ग्राइंड भी कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने लिया है अदरक और लहसुन का पेस्ट, दोनों को अच्छे से मिला के हम अच्छे से तेल में फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, आपको ऐसे फ्राई करना है पूरे। दोस्तों अभी बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स हैं, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। बहुत सारे सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स मैंने इसके साथ शेयर किए हैं इस रेसिपी में कि ये बिल्कुल ढाबे जैसा और रेस्टोरेंट जैसे हमारे इसमें टेस्ट आए। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी जो भुजा हुआ जीरा पाउडर। यहाँ पर मैंने थ्री फोर्थ चम्मच लिया है और हम इसे अच्छे से मिक्स करके इन सभी के साथ भून लेंगे। हमें इसे जब तक भूनना है जब तक इसका थोड़ा सा कलर ब्राउनिश ना आ जाए, लहसुन अदरक और प्याज का। ये देखिए अब लगभग हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड करेंगे हमारे मसाले। अच्छे से हम इसे भून लेंगे। देखिए कलर अब चेंज हो गया है, तो अब मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी। यहाँ पर मैंने लिया है हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, दो चम्मच मैंने इसमें धनिया पाउडर लिया है। और अब मैं इसमें लूँगी लाल मिर्च। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ एक चम्मच ही लाल मिर्च लिया है। इन सभी मसालों की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब अच्छे से अब इसे हम भून लेंगे।
अच्छे से हम इसे अच्छे से पका लेंगे ताकि इसमें कोई स्मेल ना रहे कच्चेपन की। अब इसे हम अच्छे थोड़ा थोड़ा हम इसमें वार्म वाटर यूज़ करेंगे। स्पून हम इसमें हींग ऐड कर देंगे और एक चम्मच के लगभग हम इसमें ऐड कर देंगे कसूरी मेथी। बहुत अच्छा स्वाद आता है कसूरी मेथी का दोस्तों। अब इसमें हम ऐड कर देंगे हमारे पाव भाजी मसाला। लगभग मैंने आधा चम्मच लिया है। तो ये पाव भाजी मसाला, हींग और जो कसूरी मेथी को लेके हम इसे अच्छे से भून लेंगे और इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी आपको थोड़ा सा वार्म वाटर ही लेना है। इससे क्या होता है, टेस्ट बढ़ता है और हमारे जो मसाले हैं वो जल्दी पकते हैं। तो कभी भी आप मसालों के लिए गर्म पानी ही यूज़ करिएगा। अब इसे अच्छे से हम भूज लेंगे। अब इसमें मैं हरा धनिया जो कटे हुए मैंने रखे हैं उसे मैं थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालूँगी। तो ये अच्छे से हमें अब इस हरा धनिया को भी मिक्स करके भूज लेंगे। तो ये लगभग मेरे जो तेल है उसने, मसाले हैं उसने तेल छोड़ दिया है। अब यहाँ पर जो मैंने रेडी करके कुक्ड टमेटो पेस्ट रखा था उसे मैं दो चम्मच बड़े जो टीस्पून होते हैं उससे मैंने मिक्स कर दिया है। अब इसे भी हमें अच्छे से मिक्स करके पकाना है। ये ऑलरेडी पके हैं। इस कुक्ड टमाटो पेस्ट की जो रेसिपी है मैंने अपने चैनल में दी है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसकी मैंने लिंक शेयर किया है, तो आप वहां जाके देख लीजिएगा। अब यहाँ पर मैं करूँगी गरम मसाला। तो मैंने यहाँ पर वन टीस्पून गरम मसाला डाला है और इसे भी हम अच्छे से चला लेंगे। और यहाँ पर मैंने कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाला है ताकि इसमें बहुत अच्छा सा कलर आ जाए। ये तीखा नहीं होता है जैसा आपको पता है, इसमें सिर्फ कलर रहते हैं। तो ये कलर के लिए मैंने यूज़ किया है मिर्ची। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसे चलाते रहेंगे। लगभग पक चुका है। अब इसमें मैंने ऐड किया है काजू और बादाम का पाउडर जो मैंने बना के स्टोर करके रखा है। अब दो चम्मच काजू बादाम पाउडर मिलाने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे मलाई। ये मलाई मैंने ताज़े दूध की निकाली है, आप चाहे तो अमूल दूध की मलाई भी यूज़ कर सकते हैं। अभी हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हल्का सा हम इसे पका लेंगे। अब इस स्टेज में आपको चलाते रहना है दोस्तों, अदरवाइज़ मलाई अच्छे से मिक्स नहीं होगी। अभी इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी मिला के इसे भूज लेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी हरा धनिया। तो मैंने जैसा बताया था आपको कि थोड़ा-थोड़ा हरा धनिया बीच में आपको ऐड करते रहना है। अब इसे हम अच्छे से भूज लेंगे। अब इसे भूजने के बाद मसाला लगभग पक चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारे पानी। ये देखिए मसाला के लगभग तेल पूरा छोड़ दिया है। अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। पानी आपको आपके ग्रेवी के अकॉर्डिंग लेना है कि आपको कितना ग्रेवी बनाना है।
ये देखिए, अब पानी मैंने यहाँ पर गर्म पानी ही यूज़ किया है। गर्म पानी ही आप यूज़ करिएगा, जिससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा रहे बरकरार रहेगा। अब हम इसमें ऐड कर देंगे नमक। जैसा कि दोस्तों मैंने कहा है, जब भी आप मलाई या दूध की रेसिपी बनाएं, नमक सबसे लास्ट में ऐड करिएगा, जिससे ये फटे ना। अब ये नमक ऐड होने के बाद अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी हमारे हरी धनिया। फिर से मैंने थोड़ा सा हरा धनिया यूज़ किया है। अब इसमें ऐड कर दूँगी मैं गुलाब जामुन। गुलाब जामुन ये मैंने घर पे बना के स्टोर करके रखा है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बता दीजिएगा, या फिर मैं इसकी रेसिपी शेयर आपके साथ कर दूँगी। तो ये देखिए कितना सुंदर कलर आ गया है। अब हम हल्का सा इसे पकाएंगे और ढककर हम इसे दो मिनट पका लेंगे। तो ये देखिए दो मिनट के बाद यहाँ पर मेरा ये लगभग पक चुका है। अब मैं इसमें बचा हुआ हरा धनिया भी ऐड कर दूँगी। बचा हुआ हरा धनिया ऐड करने के बाद हम इसे एक बर्तन पर निकाल लेंगे। लगभग पूरा बनके रेडी है। अब मैंने दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। आप इसे किसी भी नान के साथ, रोटी के साथ, चावल के साथ एंजॉय करिए।